भारत के जमुकश्मीर को लेकर कोई बड़ी डवलेपमेंट हो रही हो और दुनिया के बाकी मुस्लिम देशों के संगठन की दरह से भारत को धंकी ना दी जाए ऐसा कैसे हो सकता है। चाइना की कमिनिस्ट सिर्कार कल को अगर चाइना में सभी मस्जिदों को बंद करके ताला भी लगवा दे लेकिन तब भी ये सारे मुस्लिम देश उसके उपर कोई भी टिपनी नहीं करेंगे। मगर भारत में पत्ता बीलता है तो इनको प्रॉब्लम होती है। हमेशा ही की तरह इस पार भी और इसलामिक कॉपरेशन नाम के मुस्लिम संगठन ने जमुकश्मीर के एलेक्शन प्रोसेस पर टांग गड़ाई है। और कहने को तो ये देश इसलाम को प्रोमोट करने और इसलामिक देशों के राइट्स और इंट्रेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए ही इन्होंने मिलकर इस इंगटन खड़ाई किया है। लेकिन इनको बस पूरी दुनिया में भारत ही दिखाए देता है। चाइना नहीं रेफरेंस के लैब के स्क्रीन के उपर आर्टिकल का स्क्रीन शॉट है। कभी रिपलेस नहीं कर सकता है। चुनाओ करवाने का ये मतलब नहीं है कि जमुकश्मीर के लोगों का जो सेर्फ डिटर्मीनेशन का अधिकार है यानि जो खुद अपने भवीशे को चुनने का अधिकार है वो खतम हो जाएगा। साउथ इश्या के रिजन में पीस और स्टेबलेटी तब ही आएगी जब इनाटर नेशन सेक्योर्टी कांसिल के रेजिलूशन के मताबिक जमुकश्मीर के मसले का निप्टारा होगा। और कश्मीर के लोगों को सेल्फ डिटर्मिनेशन यानि की अपना भवीशे खुद चुनने का अधिकार मिलेगा। इसके लाव वाइसी ने भारत को यासीन मलिक और बाकी कश्मीरी लीडर्स को जेल से रिलीस करने के लिए भी का है। और बोलाई कि भारत ने इनके खिलाफ जूटे केसिस फाइल किये। इसके साथ ही वाइसी ने आर्टिकल 370 को दोबारा से इंप्लिमेंट करने के लिए भारत को आदेश दिये। इससे पहले भी पाकिस्तान की कैने पर उइसी हमारे कश्मीर के मसले में कई बार स्टेटमेंट दे चुका है। तो इवन मुस्लिम्स को वाँ पर दारी तक रखने का अधिकार नहीं है जबकि दारी का इसलाम में काफी बड़ा मैतों माना जाता है और चैना ने तो इवन कुरान का एक निया वर्जिन भी वाँ पर रिलीस किया है वैसे किसी ने ये सही का है ये दोगले मुस्लिम देश चैना के आतों ही सुदर थे है भारत जितना चुप बैठता है ये मारे सर के उपर उतना ही चड़ते है कतर, कुईत, साओधी औरभ ये चो कटर इसलामिक देश है इनकी तरह से डिरेक्ली भारत को लेकर कोई भी स्टेट्मन नहीं आती है ये भारत के कश्मीर मसले को पर डिरेक्ली कुछ नहीं बोलते है बस टर्की कभी कबार को स्टेट्मन दे देता है उसके लाब आप किसी भी मुस्टिम देश की कभी भी हिमत नहीं होती है कि वो केले भारत के सामने आए 1 to 1 हम से टकर ले इसलिए साओधी अरब, कतर, कोई जैसे कतर इसलामिक देश Organization of Islamic Corporation के बैनर के पीछे छुपकर भारत के उपर अटाइक करते हैं भारत जिस स्तेजी से आर्थिक तोर के उपर अपने आपको मस्बूत कर रहा है I hope कि वो स्पेड आगे भी बरकरार रहे है क्योंकि सच्चा ही है कि जब तक हम चाइना की तरह एक बड़ी एकनामी वाला देश नहीं बन जाते हैं जब तक हमारी अर्थिवस्ता 12 से 15 ट्रिलियन डॉलर्स को प्रॉस्ट नहीं करती है तब तक ये Organization of Islamic Corporation इसी तरह से भारत को भी टागेट करते रहेंगे